आप Working Professional हो, आप स्टूडेंट हो, आप टीचर हो, आप जो कोई भी हो, आज के वीडियो में जो सात AI tool मैं आपको बताने वाला हूँ वो सबके काम में आने वाले हैं। जी हाँ, अगर आप एक Working Professional हो, आपकी वर्क प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए ये AI tool काम में आने वाले। अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपका स्मार्टनेस बढ़ाने के लिए काम में आने वाले, और अगर आप एक टीचर हो तो भाई आपके तो बहुत काम में आने वाले। कैसे, इस वीडियो को देखने के बाद पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला AI tool मैं आपको बताने वाला हूँ, एग्जाम्पल के लिए बता देता हूँ आपको। सपोज आप गूगल पे सर्च करो कोई टॉपिक के बारे में और अपनी इंफॉर्मेशन निकाली और वो इंफॉर्मेशन आपको विकीपीडिया पे मिली, तो विकीपीडिया पे जाकर जब आप इंफॉर्मेशन पढ़ते हो तो बहुत लंबी चौड़ी इंफॉर्मेशन रहती है, लेकिन आपको उसका समराइज करना है तो आप क्या करो, इस टूल को यूज़ करो। इस टूल का नाम है रीसुमर। जी हाँ, रीसुमर डॉट कॉम ये वेबसाइट विजिट करो, जहाँ पे आप अपने कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर लो। मतलब आपने जो वहाँ पे बेसिकली विकीपीडिया पे कंटेंट देख लिए उनको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करो, रीसुमर बटन पे क्लिक करो and then you will able to find out कि भाई उसमें जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसकी समरी निकल के आपको मिलेगी। टाइम सेविंग है कि नहीं? तो अब टूल नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। अब टूल नंबर टू में मैं आपको बताऊं कि अगर आप अपना कम्युनिकेशन इंप्रूव करना चाहते हैं तो भाई इस टूल का इस्तेमाल कीजिए। जी हाँ, कम्युनिकेशन इंप्रूव करने के लिए भी AI tool आ चुका है। अब आपने सपोज कोई वीडियो रिकॉर्ड किया, कोई मीटिंग कंडक्ट की, उसका वीडियो आपके पास अवेलेबल है और आप देखना चाहते हैं कि भाई उसमें आपने इंग्लिश में कितने कैसे टोन यूज़ की है, आपने वॉइस मॉड्यूलरिटी आपका कैसे है, या फिर आप को लगता है कि यार मेरी इंग्लिश वीक है, तो वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे टूल सजेस्ट करने वाला है। टूल का नाम है पॉइज डॉट कॉम। पॉइज इस तरह से प्रोनाउंस करते होंगे शायद। ओके, सो यहाँ पे जाकर आप अपना वीडियो वगैरह अपलोड कर सकते हैं एंड देख सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं अपनी कम्युनिकेशंस को कि भाई आपने कहाँ पे कैसे किस तरह से बोला है। सारी की सारी चीज़ों को एनालाइज करेगा, आपकी वॉइस को एनालाइज करेगा, आपकी कम्युनिकेशन, आपकी प्रोनाउंसिएशन को एनालाइज करेगा और आपको वहाँ पे गाइड करेगा। तो ये टूल काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अगर आप अपना कम्युनिकेशन इंप्रूव करना चाहते हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, पॉइज डॉट कॉम। अब नेक्स्ट टूल है एनवीडिया की तरफ से। जी हाँ, जो ग्राफिक कार्ड डिजाइन करते हैं, आपने नाम भी सुना होगा अगर आपने ग्राफिक कार्ड एनवीडिया का यूज़ किया है तो। बेसिकली उन्होंने अपना AI tool लॉन्च किया है एनवीडिया का कैनवास, जहां पे आप क्या कर सकते हैं, कोई भी रफ शेप ड्रॉ करो, उसकी एक्चुअल इमेज यहाँ पे बन जाएगी। यस, एक्चुअल फोटोग्राफ वहाँ पे बन जाएगा। मतलब यार आपकी पेंटिंग, मेरी पेंटिंग तो भाई स्कूल के ज़माने से भी ख़राब थी और मुझे जब कभी भी स्कूल में पेंटिंग निकालने के लिए बोला जाता था तो मैं एक ही पेंटिंग हमेशा निकालता था। वो पेंटिंग थी पहाड़ की और फिर उसमें एक सन दिखाओ और उसमें ट्री दिखाओ और नदी दिखाओ, क्योंकि पहाड़ तो कैसे भी ड्रॉ करो कोई गलत नहीं बता सकता। लेकिन यहाँ पे अगर आप पेंटिंग बनाते हो एनवीडिया के अंदर कैनवास, तो ये एक्चुअल फोटोग्राफ में कन्वर्ट कर देता है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है एनवीडिया की तरफ से, that is canvas वाला AI tool ज़रूर इस्तेमाल करके देख लीजिए एक बार, तो आपको आइडिया आ जाएगा कि भाई यार ये तो काफ़ी कमाल की चीज़ है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट AI tool की तरफ। अब नेक्स्ट टूल ये भी सबके काम का टूल है दोस्तों। अगर आप एक Working Professional हो, भाई आप ऑनलाइन मीटिंग कंडक्ट करते होंगे जूम एप्लीकेशन के ऊपर, गूगल मीट के ऊपर या फिर टीम्स के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट के, तो उस टाइम पे बहुत बार जब आप मीटिंग कंडक्ट करके हो गए आपके तो बहुत सारे पॉइंट्स आप भूल गए रहते हैं, राइट? या फिर आपने मीटिंग अटेंड की और आपको पता ही नहीं यार सीनियर्स ने क्या क्या बोला था। तो आप ऐसे वक्त इस टूल की मदद से, ऑटो डॉट ए आई ये टूल है, इस टूल की मदद से बेसिकली जो मीटिंग चल रही है वो मीटिंग के सारे पॉइंट्स के नोट्स आप निकाल सकते हैं, मतलब ऑटोमेटिक नोट्स निकलते जाएंगे, राइट? तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है भाई, ये आपका टाइम भी सेव करता है, बाद में वर्क प्रोडक्टिव तो बढ़ाएगा बढ़ाएगा, और आपके पास सारे नोट्स रहेंगे। भाई कल की मीटिंग जो कंडक्ट की थी उसके ये स्टेप्स, ये नोट्स है, यहाँ पे ये पॉइंट पे ये बोला था, ये पॉइंट पे ये बोला था, और ये सारी चीज़ों को आपको एक जगह पे लाके देता है, सारे कन्वर्जन को एक जगह पे लाके देता है। And that is also interesting tool, auto dot A I. अब हमने मीटिंग तो कंडक्ट कर ली और मीटिंग के पॉइंट्स कैसे निकालने AI tool की मदद से ये तो देख लिया, ऑटो डॉट ए आई, राइट? लेकिन अब इस वाले AI tool की मदद से आप मीटिंग के पहले जो पीपीटीज हमें बनानी होती है, जी हाँ मैं पीपीटी की बात कर रहा हूँ, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की बात कर रहा हूँ, जो हमें मीटिंग के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, जो स्टनिंग प्रेजेंटेशन रिक्वायर्ड होते हैं। अब जब हमें प्रेजेंटेशन बनाना है तो वहाँ पे हमारे घंटों लगते हैं, क्यों? क्योंकि प्रेजेंटेशन के लिए हमें कंटेंट टाइप करने पड़ते हैं, फिर डिजाइन देना पड़ता है एंड ब्ला ब्ला ब्ला। तो ये सारी चीज़ें अब AI tool आपके लिए करेगा, टॉम डॉट ऐप। यस, इस AI tool की मदद से रेडीमेड प्रेजेंटेशन, मतलब आप बस यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखो, आपको चाहिए कि भाई मार्केटिंग के ऊपर का प्रेजेंटेशन, सेल्स के ऊपर का प्रेजेंटेशन, आप पूरा डिटेल लिखो कि आप कौन से टॉपिक पे यहाँ पे पीपीटी बनाना चाहते हो, तो वहाँ पे जैसे आप प्रॉम्प्ट लिखोगे, एंटर करोगे, ये टॉम डॉट ऐप आपके लिए प्रेजेंटेशन बना के देगा। इंटरेस्टिंग AI tool है, ज़रूर इसे भी ट्राई कीजिए। अब नेक्स्ट AI tool, ये भी सबके काम का है। बेसिकली अगर आप अपना सीवी बनाना चाहते हो, एक प्रोफेशनल रिज्यूमे क्रिएट करना चाहते हो, तो भाई इस टूल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जी हाँ, इस टूल का नाम है किक रिज्यूम। इस AI tool की मदद से आप यहाँ पे रिज्यूमे, एक प्रोफेशनल रिज्यूम जिसे बोलते हैं ना, वो क्रिएट कर सकते हैं। आजकल लोगों को रिज्यूमे बनाने की आइडिया नहीं रहती, मतलब यार कौन सा पॉइंट कब डालना है, क्या डालना है, कैसे डालना है, क्वालिफिकेशंस कहाँ पे लिखना है, एक्सपीरियंस कहाँ पे लिखना है, कहाँ पे आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, कौन से सेक्शन में और किस तरह से होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इस AI tool की मदद से पता चलेगी। मतलब यहाँ पे बना के मिलेगा रिज्यूमे आपको, राइट? तो ज़रूर ट्राई कीजिए किक रिज्यूमे। नेक्स्ट जॉब को अप्लाई करने के पहले अपना अच्छा रिज्यूमे तो बना लीजिए। किक रिज्यूमे डॉट कॉम इस वेबसाइट को विजिट करके क्रिएट माई रिज्यूम ऑप्शन है, वहाँ पे जाकर क्लिक करो और ट्राई कर लो इसे भी। अब नेक्स्ट AI tool बताने से पहले मैं आपको बताऊं कि मार्केट में हजारों लाखों टूल लॉन्च होते रहते हैं और अगर आपको ऐसे AI tool की इंफॉर्मेशन चाहिए रहेगी तो भैया इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, भैया या बहन जी जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए और साथ ही में वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, शेयर भी कीजिए दोस्तों के साथ, कमेंट भी कीजिए कैसा लगा अब तक का जो टॉपिक है। और आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़, अगर आप स्किल सीखना चाहते हो, स्किल सीखने अपने नॉलेज को इंप्रूव करना चाहते हैं और साथ ही में Certificate विद स्किल सीखना चाहते हैं घर बैठे बैठे, तो हमने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जहां पे आप घर बैठे बैठे कोर्सेज सीख सकते हैं और अपने आप को स्मार्ट बना सकते हैं, अपने आप को जॉब मार्केट में जो जो जॉब्स अवेलेबल है उनके लिए क्वालिफाई बना सकते हैं। जी हाँ, डेटा एनालिटिक्स ले लो, अकाउंटिंग ले लो या फिर ग्राफिक्स फील्ड में ले लो, ऐसे अलग अलग सेक्शंस के लिए हमने कोर्सेज डिजाइन करके रखे हैं। स्किल कोर्स एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है, वहाँ पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं कोर्सेस। आप अभी जाकर चेकआउट करो अगर आप इंटरेस्टेड हो स्किल कोर्स एप्लीकेशन के लिए। फिलहाल तो सात नंबर का AI tool यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, लेकिन एक और बोनस AI tool भी बताने वाला हूँ इसके साथ साथ। तो सातवें नंबर का AI tool है हमारा टाइप सेट डॉट और ये साई स्पेस नाम से जाना जाता है, मतलब साई स्पेस या पता नहीं उसे क्या प्रोनाउंस करते हैं, बट साई स्पेस आप विजिट करोगे इससे होता क्या है बेसिकली, यहाँ पे जैसे एग्जांपल ले लो, गूगल पे आप कुछ चीज़ या कुछ टॉपिक या कुछ नोट सर्च करते हो तो उतनी डिटेल्स आपको नहीं मिलती। अगर आपको डिटेल्स आर्टिकल चाहिए चीज़ों के बारे में तो यहाँ पे जाकर आप सर्च कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया give me articles on ChatGPT, ऐसा कुछ यहाँ पे मैंने सर्च किया इसके अंदर, तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे आर्टिकल्स आपको मिलेंगे। The potential use of ChatGPT debugging and bug fixing, बहुत सारी चीज़ें। और यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में भी आपको मिलेगा। नीचे आप पीडीएफ पे क्लिक करके देख सकते हैं, यहाँ पे पूरे के पूरे आर्टिकल आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे, पूरे नोट्स यहाँ पे मिलेंगे, राइट। तो ये प्रॉपर आर्टिकल्स अगर आपको ढूंढने, प्रॉपर नोट्स उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में चाहिए, डिटेल टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो भाई ये साई स्पेस यानी कि typeset dot I O visit कीजिए। ये सेवेंथ नंबर का AI tool है, सबके काम में आने वाला है। जब आप रिसर्च करो किसी चीज़ का तो भाई रिसर्च करते समय आप बेसिकली इस टूल का इस्तेमाल कीजिए जहाँ पे आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी। एंड नेक्स्ट बोनस के तौर पर एक और इंटरेस्टिंग टूल बताने वाला हूँ। बेसिकली आजकल मीम्स का ज़माना है तो हर कोई अपने इंस्टा वगैरह पे मीम्स डालना चाहते हैं, तो ये एक टूल है जहाँ पे आप टेक्स्ट बेस मतलब टेक्स्ट टाइप करो और मीम्स तैयार करो। वो इंटरेस्टिंग दिखाता हूँ मैं आपको। ये सुपर मीम डॉट ए आई नाम से टूल है बेसिकली। इसके ऊपर साइन अप करने के बाद यहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखना है, जैसे to create your own identity you have to do something extra, ये मैंने डाल दिया और मैंने जनरेट बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे मीम्स यहाँ पे तैयार हो गए। मतलब टेक्स्ट टाइप करो एंड आपको मीम्स मिल जाते हैं। आपका जो कंटेंट है उससे रिलेटेड, आपने जो कंटेंट टाइप किया उसी से रिलेटेड यहाँ पे अलग अलग कोट आपको मिलेंगे और साथ में इमेजेस भी मिलेगी, relevant images, right. So you can download any meme, right. यहाँ पे डाउनलोड बटन भी उन्होंने दिया है, डाउनलोड करके आप शेयर भी कर सकते हैं। तो ये एक इंटरेस्टिंग टूल है, मुझे अच्छा लगा। सुपर मीम फ्री में साइन अप कर लो इसके ऊपर एंड चेकआउट कर लो। तो ये थे सेवन प्लस वन बोनस के तौर पे एक AI tool, तो इसे इस्तेमाल कीजिए। डिस्क्रिप्शन में हमने हमारे स्किल कोर्स एप्लीकेशन की लिंक दी है, जरूर चेकआउट करो अगर आप इंटरेस्टेड हो अपने लाइफ में स्किल सीख के कुछ ग्रो करना। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Bye bye.